वेल्कम टू सिलाई डाइरी बाई मीरा मौर्या हलो दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपको साधे ब्लाउज की कटिंग बताने जा रहा हम इसमें फ्रंट और बैक एक साथ कटिंग करेंगे इसके लिए हमें कपड़े को चार फोल्ड कर लिए हैं एक दो तीन चार और इधर से जो डबल फोल्ड वाला कपड़ा बच्चा है इसमें हम हैंड बनाएंगे तो सबसे पहले हम ब्लाउज का लेंध ले रहे हैं ब्लाउज का लेंध आ रहा है 16 तो प्लस बन जाए 17 यहां से हां 70 एक्स्ट्रा जो है आप उसको फोल्ड कर लीजिए ऐसे यह देखिए ऐसे यह चार फोल्ड है तो अभी हां से यहां यह 70 यहां से हां यह 70 और सोल्डर सेवेल और गला जो है वह 2.5 पर बना रहे हैं और यह यहां से यहां यह भी हम 6 ले रहे हैं आर्मोल लेंद लेने के बाद एक निशान लगा देंगे और चेश्ट जो आ रहा है वह हमारा आ रहा है साड़े दस तो हम साड़े दस पर निशान लगा दिए और कमर के हां नीचे 10 इंच पर लगाने के बाद यहां से यहां एक सीधा निशान लगा दिए और यहां आर्मोल के सेव दे दिए अ है कर दो सुटब ड्रव है कि कि इसमें सोल्डर जादा है तो हम कि सोल्डर ऐसे तिछन करेंगे अगर गला बहुत ara रहता तो हम सोल्डर ऐसे करते इस सीच का आपको ध्यान रखना है कि अगर सोल्डर ज्यादा है तो आप हमेशा इसको क्रॉस करिए ऐसे और लेकिन अगर गला बहुत डीप है तो सोल्डर अपोजिट कर दीजिए लेने के बाद अब डॉट्स पॉइंट हम देख रहे हैं डॉट्स पॉइंट हमारा आ रहा है 10 and half तो हम 10 and half पर निशान लगा दिए और इधर से हम ले रहे हैं फोर इंच लेने के बाद आप बहुत ही सिंपल मैथड है यहां से यहां आप सीधा लाइन मिला दीजिए नीचे फिर इधर से इधर और इधर से इधर कमर के साइड वाला प्लूट्स और यहां से यह यह आप सीधा भी कर सकते हो आप ऐसे तिर्चा भी कर सकते हैं आपका अपना च्वाइस है आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं फिर इधर से यह लेने के बाद ऐसे निशान लगानेगे बाद आप जैसा देख रहे हो वीडियो में ये निशान लगाने के बाद फिर आप मिट्रे से सब जगर्ण आप डेल डेल इंच माइनस कर देगे ऐसे यह बहुत ही simple method है बनाएंगे तो बहुत ही अच्छे से यह बनता है blouse ऐसे डेड़ इंच यहाँ माइनस किये यहाँ यहाँ फिर इसको हम round shape देदेंगे ऐसे यह अच्छे से round shape आगया अब उसके बाद हमको क्या करना है यह वाले plits तक हमको नहीं शिलाई करना है जो यह round वाला shape आया है आपको वहाँ तक ही आपको plits का शिलाई करना है तो उसके लिए आप निशान लगा लीजी यहाँ एक इंच दोनों side और यहाँ 0.25 दोनो side same ऐसे इधर भी सिर्फ आपको यहाँ एक इंच लेना है सिर्फ आपको यहाँ एक इंच लेना है और सब जगह आप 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 इंच में पतला plits बनेगा यह हमारा हो गया basic pattern इसको हम काटके निकाल लेंगे एक्स्ट्रा लाइन ले लेंगे वन आइंड हाफ इंच के यहाँ से भी एक सिधा निशान लगाते हैं अब इसको हम काटके निकाल लेंगे अब इसको हम काटके निकाल लेंगे सिर्फ यहाँ आपको यह केक इंच का वासला देना है और सब जगाया फाफ इंच वे दोनों साइड एपलिट्स डाल सकते हैं प्लीज लाइक, सेयर और सस्क्राइब